हलो एब्रिवान बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्टड़ी डॉगमा में कोरोना वाइरस के इस क्राइसिस के टाइम पर हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्रे मोधी जी ने सभी देशवासियों से लॉकडाउन के बारे में बात की है आज का सेशन हम करेंगे मिशन लॉकडाउन 2.0 पर शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज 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 सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिए ताके आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुशता रहें तो शुरू करते हैं आज का सेशन लॉकडाउन 2.0 पीएम सेवन स्टेप्स टू लाइफ जीवन की और साथ कदम प्राइम मिनिस्टर ने आज सुभा ये घोशना की है कि पूरे देश में लॉकडाउन को अगले 3rd में तक एक्स्टेंड किया जाएगा लॉकडाउन टू बी एक्स्टेंडेड तिल 3rd में नेक्स्ट रूल्स में विर रिलाक्स्ट फ्रॉम 20 अप्रिल 20 अप्रिल तक पूरे देश में लॉकडाउन को स्ट्रिक्ली फॉलो किया जाएगा इसके बाद जिस जिस एरियाज में लॉकडाउन सही से फॉलो किया गया और न्यू कॉरोना पॉजिटिव केसेज की संख्या कम दिखाई देगा उन एरियाज में लॉकडाउन को कुछ हद तक रिलाक्स किया जाएगा इस दोरान प्राइम मिनिस्टर ने एपिल की है कि हमें साथ बात पर ध्यान देना चाहिए पहला है तेक प्रॉपर कियर ओफ दा सिनियर सिटिजन्स ओफ यो हाउस especially those with underlying problems हमें घर के बड़े बुजर्गों के ध्यान रखना होगा especially जो बिमार है उनका बहुत ज़ादा ध्यान रखना है next है lockdown and social distancing to be properly followed homemade face covers and mask to be used lockdown और social distancing का हमें बहुत strictly पालन करना है third है increase your immunity by following directions given by Ayush Ministry हमें खुद को स्वास्त रखना है इसके लिए ayush.gov.in जो की Ayush Ministry का official website है उसकी help ले सकते है next है to help curb coronavirus spread download आरोग्या सेतु application हमें आरोग्या सेतु mobile app को install करना है जिससे हमारे आसपास 6 feet के दाएरे में कोई COVID positive patient हो तो हमें पता चल जाएगा बाकी आरोग्या सेतु mobile application के उपर एक special वीडियो में आप लोगों के लिए लाऊंगा next है wherever possible help poor families जरूरत मंद और गरीबों का help करना है next है in your business help your co-workers don't downsize people नौकरी से किसी को ना निकाले last है coronavirus soldiers doctors, nurses, sanitation workers respect them अभी इस संकट की घड़ी में यही लोग है जो दीन रात लगे हुए है देश और हमारी सेवा में तो उनका हमें खास तोर से सम्मान करना है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज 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 लाइक कीजिए और जादा से जादा शेयर और सबस्क्राइब कीजिए थैंक्यू वेरी मच